पाव भाजी एक ऐसी डिश है जिसे बनाने में सबसे कम मेहनत लगती है और जब आप इसे प्रेशर कुकर में बनाते हैं तो आपकी मेहनत और भी ज़्यादा आधी हो जाती है। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ प्रेशर कुकर वाली बहुत ही टेस्टी पाव भाजी, जिसमें हम एक ही बर्तन यूज़ करेंगे, बहुत ही सिंपल तरीके से बनाएंगे और टेस्ट इसका रेस्टोरेंट से भी अच्छा। तो सर्दियों में जब सारी सब्जियाँ मिलती हैं ना ताज़ी, तो आप प्रेशर कुकर में झटपट इस पाव भाजी वाली रेसिपी को एक बार ज़रूर बनाएँ।
तो चलिए आज की बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं।
प्रेशर कुकर में पाव भाजी बनाने के लिए सबसे पहले हम कुकर में एक बड़ा चम्मच बटर और 2 से 3 बड़े चम्मच तेल डाल देंगे। सिर्फ बटर जो है वो जलने लगता है, इसलिए तेल इसमें ज़रूर डालें। और अगर आपको बटर नहीं इस्तेमाल करना है तो आप इसे सिर्फ तेल में बना सकते हैं। बटर जैसे ही मेल्ट हो जाएगा हम इसमें एक बड़ा चम्मच बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे, एक बड़ी चम्मच बारीक कटी हुई अदरक और एक बड़ी चम्मच बारीक कटी हुई लहसुन डाल देंगे। सबको अच्छे से भून लें। आप चाहिए तो अदरक और लहसुन का पेस्ट भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन कटा हुआ या घिसा हुआ अदरक, हरी मिर्च और लहसुन जो है वो ज़्यादा अच्छा टेस्ट लेके आता है। अब हम इसमें डाल देंगे 1 कप बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को हमें 3 से 4 मिनट तक भून लेना है। जैसे ही प्याज का कलर चेंज हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे 1 कप टमाटर। तो प्याज और टमाटर की क्वांटिटी जो है ना वो बराबर रखनी है। टमाटर को हम प्याज के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे। उसके बाद हम इसे 7 से 8 मिनट तक पकने देंगे, यानी टमाटर को हमें पूरा गला लेना है प्याज के साथ। जैसे ही दोनों सॉफ्ट हो जाएंगे हम इसमें डाल देंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, 1 से 1.5 छोटे चम्मच लाल मिर्च पाउडर। इसके बाद हम इसमें pav bhaji मसाला डालेंगे, तो 2 बड़े चम्मच pav bhaji मसाला डाल दें और इसे अच्छे से मिला दें, और कोई मसाला इसमें नहीं जाएगा। pav bhaji मसाला, लाल मिर्च, हल्दी को अच्छे से भून लेंगे, मतलब आधे मिनट के लिए धीमी आंच पे ऐसे पकने दें। और जैसे ही मसाले से अच्छी खुशबू आने लगेगी ना, हम इसमें डाल देंगे सब्जियाँ। तो सब्जियाँ पाव भाजी में क्या क्या जाती है, आलू जाती है, तो मैंने यहाँ पे 2 आलू डाला है, एक कटा हुआ गाजर डाला है, शिमला मिर्च डाल देंगे, एक बड़ा शिमला मिर्च लिया है मैंने। इसके साथ हम इसमें आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा हरा मटर ले लेंगे, बीटरूट डालेंगे, बीटरूट से कलर अच्छा आता है और पाव भाजी हेल्दी भी हो जाती है। इसके साथ हम इसमें फूल गोभी डाल देंगे और स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। सारी सब्जियों को अच्छे से मिक्स कर दे। वैसे पाव भाजी में ना आप बीन्स वगैरह भी डाल सकते हैं, सबको ऐसे पेस्ट ही बनाना रहता है, तो सब्जी आप अपने पसंद की इसमें ऐड कर सकते हैं इसे और भी हेल्दी बनाने के लिए। सब्जियों को हम मसाले के साथ थोड़ा सा पका लेंगे। तो यहाँ पे जैसे ही सब्जी अच्छे से पक जाएगी हम इसमें डाल देंगे पानी। तो इतनी सब्जियाँ के लिए मैं यहाँ पे 2 कप पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ। पानी आप बहुत ज़्यादा नहीं ऐड करें, पानी आप बाद में पाव भाजी जब बनाएंगे ना तब उसकी थिकनेस कम करने के लिए ऐड कर सकते हैं। अगर शुरुआत में ही ज़्यादा पानी डाल देंगे तो पाव भाजी कहीं आपकी पतली नहीं हो जाए। तो 2 कप पानी डाला है मैंने, नमक मैंने पहले से ही डाला है। तो सबको अच्छे से मिला के प्रेशर कुकर को बंद करेंगे और मीडियम फ्लेम पर 4 से 5 सीटी आने तक पकाएंगे। अगर आपको जल्दबाजी है तो हाई फ्लेम पे 7 से 8 सीटी लगने दें। मैं यहाँ पे मीडियम फ्लेम पे 5 सीटी लगा रही हूँ। तो 5वीं सीटी लगते ही गैस को बंद कर देंगे और प्रेशर कुकर को ठंडा हो जाने देंगे। जब प्रेशर कुकर ठंडा हो जाएगा तब हम इसे सावधानी से खोल लेंगे।
तो ये हमारी भाजी जो है वो बन गई है, ये आप देख सकते हैं। तो सब्जियों को हमने अच्छे से पका लिया है और बीटरूट की वजह से आप देखिए कितना अच्छा कलर है, जैसे रेस्टोरेंट में मिलता है ना वैसा। एकदम फूड कलर डालने की ज़रूरत नहीं है, बीटरूट ही आप इसमें ऐड करें। अब हम इस पोटैटो मैशर से या फिर पराठे सेकने वाले से, जो भी आपके पास अवेलेबल है, और ये नहीं है तो ग्लास को ऐसे ग्लास के पीछे वाले पार्ट से आप इसे ऐसे मैश कर लें। ये देखिए जैसे तवा भाजी बनता है ना वैसे ही आप इसे मैश करके इसकी जो थिकनेस है वो ऐसे कर लें। तो अगर आपको लग रहा है कि ये पाव भाजी बहुत ज़्यादा थिक है तो आप इसमें गर्म पानी मिला के आप इसे पतला कर सकते हैं, और नहीं तो अगर आपको थिक खाना है तो आप इसे ऐसे सर्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ये गर्म पानी कर लिया है, गैस को बंद किया और इसमें मिला देंगे जैसा थिकनेस आपको पाव भाजी का चाहिए। कभी भी कोई सब्जी दाल वगैरह बनाए ना तो उसकी थिकनेस कम करने के लिए गर्म पानी का इस्तेमाल करें, नहीं तो ठंडा पानी ऐड करने से वो पानी अलग अलग दिखने लगता है। तो यहाँ पे मैंने पानी डाला है तो उसके लिए थोड़ा सा नमक भी डाल दिया ताकि टेस्ट जो है वो बराबर रहे। और ये देखिए, तो जैसा थिकनेस आपको चाहिए पाव भाजी का वैसा आप बना सकते हैं। तो है ना कितना आसान, प्रेशर कुकर में सारी सब्जियों को डालें और उसके बाद ऐसे पाव भाजी बना लें। तो पाव भाजी हमारी बन के तैयार है। अब क्या करेंगे ना, थोड़ा सा इसके ऊपर तड़का लगा देंगे ताकि इसका टेस्ट जो है वो एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल आए। तड़का लगाना इसमें ऑप्शनल है। तो यहाँ पे थोड़ा सा बटर गरम करेंगे, बटर जैसे ही मेल्ट हो जाएगा गैस को बंद कर दें और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे pav bhaji मसाला। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा कसूरी मेथी डाल देती हूँ। इसके साथ हम इसमें डाल देंगे 1 छोटी चम्मच pav bhaji मसाला, और आप चाहिए तो थोड़ा लाल मिर्च भी ऐड कर सकते हैं अगर आपको स्पाइसी बनाना है तो। अब इस तड़के को हम डाल देंगे पाव भाजी में। तो अगर आपको हेल्दी वर्जन बनाना है तो तड़का वाला पार्ट स्किप कर सकते हैं, बस जो हमने कुकर में बनाया ना उसे ही आप सर्व करें। तड़का वगैरह जो डालने पे क्या होता है ना कि जितना बटर डालेंगे टेस्ट उतना ज़्यादा अच्छा आएगा, वही वाली कहानी है। तो लास्ट में हम इसके ऊपर बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डाल देंगे। ताज़े धनिया पत्ता से पाव भाजी का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ये हमारा बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार पाव भाजी जो है वो बन के तैयार है, जो हमने प्रेशर कुकर में बनाया और बहुत ही आसान तरीके से। तो सर्दियों में जब सारी सब्जी आसानी से मिलती है ना तो पाव भाजी आप ज़रूर बनाएँ, और प्रेशर कुकर में बनाएंगे तो काम भी कम हो जाएगा और मेहनत भी कम होगी। तो पाव भाजी की भाजी तो हमने बना ली है, इसे हम रख देते हैं अलग और तवे पे हम पाव को सेक लेते हैं। तो पाव को आप चाहिए तो सीधा बटर में सेक सकते हैं, नहीं तो क्या करें ना कि बटर में थोड़ा सा धनिया पत्ता और pav bhaji मसाला ऐसे डाल के और उसके बाद पाव को ऐसे कट करके और इसके ऊपर ऐसे हल्का सा रब कर दे। तो ये पाव जो है ना वो भाजी के साथ और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो बस इसी तरह सारे पाव को हम सेक लेंगे। दोनों साइड से हम पाव को थोड़ा सा क्रिस्पी कर लेंगे और इसके बाद सर्व कर लेंगे। तो पाव भी हमारा अच्छे से सेक गया है। अब हम चलते हैं इसे सर्व करने के प्रोसेस में। तो सबसे पहले हम प्लेट में रखेंगे ये पाव। इसके बाद क्या करेंगे ना कि थोड़ा सा प्याज और नींबू रख देंगे। पाव भाजी ना प्याज और नींबू के बिना अधूरा रहता है, तो बारीक कटा हुआ प्याज डाल दें और इसके बाद नींबू के स्लाइसेस ऐसे रख दें। और अब हम प्रेशर कुकर को खोल के और इसकी जो भाजी है वो सर्व कर देते हैं। तो ये देखिए कितना मज़ेदार लग रहा है ना, एकदम परफेक्ट कलर। कोई भी फूड कलर हमने इसमें नहीं ऐड किया है और ज़्यादा मसाले भी नहीं ऐड किए हैं। बस pav bhaji मसाला 2 चम्मच डाला है, थोड़ी सी हल्दी, थोड़ी सी लाल मिर्च। और जैसा कि मैंने बताया कि अगर आपको और ज़्यादा तीखा चाहिए तो आप इसमें लाल मिर्च की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। तो प्रेशर कुकर में जब सर्दियों में आसानी से सारी सब्जियां मिलती हैं ना, तो झटपट इस पाव भाजी की रेसिपी को ज़रूर बनाएं, ये आपकी फैमिली को बहुत पसंद आएगा।
अगर आप डाइट पे हैं या फिर वेट लॉस प्रोग्राम में हैं तो आप इस भाजी को कम तेल में बनाएं, बटर का इस्तेमाल नहीं करें। 1 चम्मच तेल में प्रेशर कुकर में ये आराम से बन जाएगा और लास्ट वाला तड़का नहीं लगाएं। अब हम इसके ऊपर डाल देंगे बटर। बटर इसमें ऑप्शनल है, लेकिन जो पाव भाजी के शौकीन लोग हैं ना, उन्हें बटर बहुत पसंद आता है पाव भाजी के ऊपर, तो बटर ऊपर से डालना ऑप्शनल है। और अगर आप पाव नहीं खाना चाहते हैं तो आप इसकी जगह भाकरी भी खा सकते हैं, ज्वार बाजरा या रागी की, तो आपके लिए ये हेल्दी डिश भी हो जाएगी। तो ये हमारी बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही अमेजिंग पाव भाजी जो है वो बन के तैयार है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर बनाएं, ये पाव भाजी आपको बहुत पसंद आएगा क्योंकि मेहनत भी कम है और टेस्ट तो बहुत ही सुपर।